तो किसान भाईयों आज मैं तंडेडवा गाओं में हू तंडेडवा गाओं के परदान जी हैं धर्मिंदर इन्हें से मिलाता हूं इन्होंने एक नया बीज भूया है तो यह बताइए पर EXC시 कौन सा भीज है अब तो बढ़ेगा बहुत बढ़ेगा अब अब देखा वीडियो पर पती उतार देते हैं आप भी उतारो नहीं इसकी पत्ति उतार देंगे इसकी बटाया अब पूलता है और नीचे अच्छा उच्छा लगता है तो यह मेरे खाल में आप लाया हूं तो कितनी बढ़े बतारी था कितना बड़ेजाता है उन्होंने बताया था कि ये 38 वाएटी है उसे ही फैल कर देगे हो वीमारी रोधा के कोई बीमारी नहीं था आप ने जैसा जैसे अकोरोजन फटेया रहा है कुछ न चल लाआ है कुडि एक एक उसमें बीच बीच गन्य एक पैंड़ बोया दो तो एक अखर एक एक अखर अचा अच्छा बोया आज अब इसमें गन्य है कमसिम दो दो चार दो चाहिं आठ दस बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सतरा उनीस बन्स अब यह आपने जो काट देख पोरी के एक आख बसती अब बीच अब है कितने किलो बीच अब अब तो उसमें फेर आख निकाल लिगो और कुछ बच भी गया हो उसमरे नहीं बढ़ एक एक कहा कर दी ना वो तुकडा कर दिया इधर आगया इससा यह तर आगया इसा यह पंदरे किलोग उन्ने मिले तो अगर तीन आख पैंड़ अब बढ़ जाए उसमें क्या नुकसान था अब बीच कम था हमारे बास अचा जब शिद्धा शिद्धा कर बोना था बढ़ा दूरी बढ़ा दी इससे कि मारे वार बाद ज्यादा बीच हो जाए बहुत बढ़ी है हाँ सही कह रहा आप अगर देश तो हम बढ़ान से किसान अब है कि अपनी तोटल गन्ना है कोई भी एक भी गन्ना खराब नहीं है कि और यह 15 किलो गन्ना वारा कमें संदेस कुंटल गन्ने हो जाए आपका है कि यह अपने तीन गश्फी बढ़ी है साब बढ़ा कि खराब नहीं है क्यूंकि इसका एबरेज जो मानले किसान भाई हो यह किसान की 100 चैनल के माध्यम से मैं आपको नया बीच दिखा रहा हूं इक्याओन एक्याण में हमारे टंडेहडा गाओं के परधान जी है मुझुदा इनका अपना मुर्गी फारम भी है और इतन्सवीदी से बोते हैं गन्ना टंशवीदी के लिए उन्होंने सोना लेका का छोटा था टैक्टर भी ले रखाया जो उचिताइब अगरा करता है अच तीस के असपास है कितनी तीस के असपास है एक आख में तीस अगर पैंडा बहते तो बीच ज्यादा लगता लेकिन क्या है यह गैप होने की वज़े से है बात वह यह आ नहीं है अगर गैप करते हैं फिर भी तीस ही होने ते अचा अगर एक बिलांद पर एक फुटपांग हो जाए एवरेज फिर भी होगा है तो यह तो मेरी ख्याला बीच भी कम लगेगा इसका तो किसान भाईयो आपको यह बीच अच्छा लगा हो तो जिरूर लाइक करना नमस्कार